आखेने आधा है, नमस्कार स्वागत आपको नमस्कार, हुए आपका मैं संестоुज जी आपके सवाद गालोن की नशया रहा दिए है? बाल उतरते हैं, खाने में एक टोईट लहना राता है, और नुसकह हो सकता है जो बालोू का कैं शाक बताता है प्रफि scared पुरे तरीके से आप आए चाहिए बाल आपके उतर रहें या आपकी मेशिस के मेरे उतर रहें अच्छा वादिके बालों की सुरक्षा में कई चीज़ें हैं एक तो प्रोटीन का इस्तमाल जरूरी है और विटामिन E का इस्तमाल जरूरी है और ऐसे जो आते हैं शेंपू या साबून उन से जरा कम इस्तमाल किया करें नजला खांसी बलगम है तो उसका इलाज करें अगर वो नहीं है तो फिर दीए एक आता है गौन मौरिंगा सफद गौन मौरिंगा सफद याद रखें लाल वाला नकली होता है तो कोई भी लाल लेका अगर खाएगा तो मैं जिम्मेदारी नहीं लेता कौन मौरिंगा सफद आदा गिराम रोजाना पानी में मिलाकर पी लिया करिए और अगर आप रईस हैं तो ये एक नारियल पानी मिलाकर पीजे आदा गिराम रोजाना आप देखेंगे बाल ऐसे जैसे मेरे बाल हैं अभी बुड़ापे में भी तो ये आपको लगातार कई महीने लेना चाहिए दिल्ली से ही अगले कॉलर है मोती रानी हमारे साथ स्वागत है आपका हाँ जी जी बोलिया आपका सवाल हकीम जी से बात भी बात आपकी बात हो रही है आदा आदा भी नमस्काद अदा अधा मेरे पाव में बहुत जलन होती है पाव के तले में वैसे मेरे दोनों घुट्नों के आपरेशन होए हुए है तो फिर भी दरब होती है उतनों में उड़ते बैठते समें होती है चलने में नहीं होती है क्या उमर है आपकी? मेरी सटर है चाह देखिए मुझे तो जब अच्छा लगता जब आपरेशन से पहले आपकी हमारी बात होती देखिए फिर भी ये दद कम हो सकता है जलन खतम हो सकती है और उसके लिए आप कैप्सूल टी केर टी फोट टाईगर सुबह शाम लिया करें ताइम लगेगा और खाने के बाद और नाशटे के बाद आप इसे एक एक लिया करें पानी से या बगर चर्बी के दूस से शुगर नहीं है तो जूस से भी ले सकते हैं किसी से फाइदा करेगा और वेस्टन टॉयलेट ऐसा कुर्सी वाला जो टॉयलेट है उस पर आप अपनी जरुरत पूरी किया करें लीटार मुझे हैं तो बहुत शेहत के साथ आप जिंदगी गुजार सकते हैं बहुत हमरे लिए बहुत ही समानिय हैं अगले कॉलर राज़ुस्तान से है उमा जी हमारे साथ सभाकत है आपका जी बोलिए यह जी मैं बहुत बता दीजे पैसक साथ ठीकी ठीकी बड़ा अच्छा घरेली नुसका है अगर आप खुद बना लें तो बहुत अच्छा है सौफ दो सो गराम धनिया दो सो गराम और मेथी दो सो गराम ये तीनों चीजे दो सो गराम लीजे और एक आता है नमक जैतून जैतून का जिसका तेल आता है उसका नमक भी आता है ये रसायन को कहते है रसायन जैतून को नमक जैतून आसान लेंग्विज में कहते हैं इसे इं ली जाती है जो नमक के रूप में होती है लेकिन नमकीर नहीं होती है अब इसे आप उसमें मिला दीजे सो ग्राम डेर सो ग्राम जो मैंने आपको बताया निसका और इसको घर में पॉडर बना के आधा आधा चमच खाने से पहले दो या तीन बार ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपको वर्षों पुरानी बीमारी बहुत जल्द ठीक होना मुम्किन अगली कॉलन है कानपुर से शगुफता हमारे साथ स्वागत है आपका हालो हाँ मेरे चहरे में जाइया वहाँ अगर कि बड़ी दुकान पर देखेंगे तो गौन्द मॉरिंगा सफेद लिख लिग लीजे गौन्द मॉरिंगा सफेद यह आप सौ दो सो गिराम बस खरीद लीजे और इसको आदा गिराम रोजाना दूद में या पानी में डालकर मिलाकर पी लिया करिए अगर आपको कुछ ऐसा हो के मीठा मीठा वगर डालना हो भी मिला सकते हैं अगर शुगर नहीं है तो दिन में एक बार काफी है और यह लगातार पीज़े मेरट से अगली कॉलर है विनीता जी हमारे साथ स्वागत है आपका मैं मुझे आखों की प्रावल्लम है अच्छा क्या दिक्कत है आखों में मेरे आखों का नंबर प्लस में है मुझे डॉक्टर से पूछा था कि मतलब क्या यह ठीक हो सकता है पूरी तरह से जी जी हाँ देखिए अभी श्याद फाइदा भी आपको हो जाए और जिनको भी आखों की परिशानी है बच्चे या बड़े उनके लिए या दिमाग की कोई परिशानी है तो इसमें एक डाइट आप इस्तमाल करें देखिए यह जो गाजर होती है यह बड़ी घजब की चीज़ ह गाजर का हलुआ काया करें और बहुत ज्यादा प्राबलम है तो गाजर का जूस पिया करें और भी ज्यादा प्राबलम है तो एक गलास गाजर का जूस और उसमें अधा गिराम गौन मौरिंगा सफेद सफेद याद रखना सफेद वाला लेना यह बहुत अच्छा होता है और ये असली होता है बाकी जो मार्किट में मिल जाते हैं अक्सर नकली होते हैं लाल वाला या ऐसा तो गौन मौरिंगा सफेद आधा गिराम एक गलास गाजर के जूस में मिलाका रोज पिया करें आपको फाइदा मुम्किन है पंजाब से अगले कॉलर है सपना हमारे साथ सफ नगता हैं लड़के हां पच्चीस साल के बच्चे को पच्ची साल के बच्चे को पच्ची साल के उमर गयाए ऐसा ठीक है दिखिए एक सिरका आता है ऐलो वेरा का सिरका सिरका अलो वीरा का और वो तीन चम्मच पानी में डालके रोजाना एक बार या दो बार बच्चे को पिलाए करिए मुझे अमीद है उनको फाइदा मुम्किन है मालेगाओं से नेक्स्ट कॉलर है मोहनलाल जी हमारे साथ स्वागत है आपका मेरे उमर है 70 साल है मेरे को अब जया तकली हो रही है कि मेरे जो तनुए है पाओं के तनुए वो एक दिन सुने रहे लेगे पर तले इसको बोलते रहे जैसे अपने नीन आई हुए ऐसे स्टाइट से समझ गया मैं और देखिए खूब ऐसी अपना ख्यार रखा करिए और एक आता है गौन सिया जिसे काला गौन भी कहते है और देखना महाँ पर नकली बहुत मिलता है मैं लगा हूँ मैं यह सब चीज़े यह जैके में बहुत कड़वा होता है और यह अगर बिल जाए आपको 1200 ग्राम तो आप आधा आधा ग्राम सुबा और शाम पानी से बगार चर्वी के दूस से या शूगर नहीं है तो जूस से भी ले सकते हैं इस 1200 ग्राम खतम होने से पहले आपको रोग मुक कर सकता है अगले कॉलर है हरीज जी हमारे साथ स्वागत है आपका हालो हान जी बोलिए मैं जी मैं सेंटी वां का होने वाला हूं कमजोरी बढ़ी फील होती है मुझे कमजोरी बहुत फील होती है कमजोरी बहुत फील होती है इनको अगर आप अभी भी ये चाहते हैं कि हमारी आखरी सांस तक सेहत और तंद्रुस्ती के साथ आए तो आपको चाहिए कि माजून अखरोट प्राश रोजाना एक खुराक या दो खुराक लिया करें पानी से लें बगएर चर्बी के दूस से लें और रोजा न लिया करिये ये तवानाई और बुजर्गों के लिए सोना साबित हो सकता है यूपी से उत्तम मिश्रा जी हमारे साथ जुड़ गए है स्वागत है आपका हान जी बोलिये बोलिये जी मैं यह बोलना हूं मैडम की मुझे पेट में राइट राइट मुझे दर्द सा बना रहता है कबसे है ये दर्द? दर्द नहीं है मनना कुछ भारी पंसा रहता है भारी भारी सा लगता है यजे कुछ रखा हुआ है अच्छा और कोई तकलीफ? एज एज बता दीजे दी चलिए आपकी एज पैटिस साल हमने बोल दी आप नहीं बताते तो पैटिस से चाली साल आपकी उमर है और वैसे तो बाइस साल से ज़्यादा के लोग इस नसके कुछ ले सकते हैं जो मैं बताने जा रहा हूं देखे अच्छा नसका है एक बहुत काम्याब है और देखे आवला सुका मिलता आवला दो सो ग्राम मेथी दो सो ग्राम सौफ दो सो ग्राम यह लीजे और घर में पॉडर बनाएए और नमक आता है जिसे बहूंते देखे रसायन भी कहते हैं related की जैतुन का रसायन ईसे नमक जैतुन की वी कहते हैं या एस्टैक जैतुन भी कहते हैं 100 ग्राम यह से मिला दीजे और आदा आदा ग्राम दिन में दो या तीन बार ले सकते हैं आदा आदा चम्मच छोटा चाय का चम्मच टी स्पून जो से कहते हैं आदा आदा चम्मच लिया करें लेकि फाइदा तो आपको पहले दिन सही लगेगा लेकिन ये पूरा मेट्रिक खतम कर लेना जब तक खाना ताकि ये तमाम पेटके इम्राज को अच्छा कर सके हैं काये बात करते हैं अंगले कॉलर से स्वागत है आपका इस में दुपता है अफे तो आपके घर में यसा वैस्टन टौाइलेट होना चाहिए अगर आप बहुत महनत करते हैं तो तो अगर जाड़ू पहुचा करना पड़ता है तो कुछ दिन के लिए मत करिए तो इससे भी ठीक हो सकता है आपका पैर और अगर दवा की ज़रुवत पड़े तो आप कैप्सूल टी केर लगाता है सुबह शाम खाएं महीना दो महीना तो इससे भी आपको फाइदा होना मुम पत्री है 9 mmT और दूसरा ही है कि मैंने सिल्व दिक्स का ओपरेशन कराया था इसकी वाबदी दी प्यारों में बड़ी घंजनार बगएर रहती है तो प्रॉबलम है एज क्या है आपकी 68 है 68 जी जी मिस्टर श्रीव वास्ताव वास्ताव में जो आपरेशन आपने कराया है इससे पहले अगर आप मिलते तो आपरेशन की भी जरूत नहीं पड़ती देखिए एक निसका बता रहा हूँ वो आप इस्तमाल कर सकते हैं एक आता है कैपसूल टी केर टी फोट टाइगर सुबा शाम लीज़े नाच्टे के बाद और वैस्टन टॉयलेट यह कुर्सी वारा टॉयलेट का आपको इस्तमाल करना है जब तक आप जिन्दा है और ऐसे कोई भी कमर की डिस्का ऑपरेशन ज ज़रुत नहीं पड़ती दूसरा किड्नी के लिए बहुत आसान नुसका है एक देखिए एक आता है नमक जैतून यह देखने में नमक जैसा और जायके में नमकी नहीं होता यह रसान जैतून भी कहते हैं इसे और आस्टेक जैतून भी कहते हैं यह देखने में बिलकुल न इसमें और ये एक गिलास पीएं और पीछे से दो गिलास पानी और पीएं ऐसे आप सुबा और शाम दो बार किया करें और पानी जितना पिया जा सके पीजे ये आपके पत्री को जाके पाउडर बना देता है पानी और पेशाप का प्रेशर उस पत्री को आसानी से निकाल सकत कर दो तो ए